हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक सीरियस टॉपिक पर। सीरियस टॉपिक का मतलब ये है कि आपका चैनल अगर सस्पेंड हो गया है, आपके चैनल पर तीन copyright strike आ गया है, तो क्या आपका चैनल वापस आएगा? अगर वापस आएगा तो वो कौन सा प्रोसेस है और कितना दिन का टाइम लग सकता है? बहुत से मैसेज मेरे पास आते हैं इंस्टाग्राम पर, मेरे पास पर डे 20 से 30 मैसेज सिर्फ और सिर्फ इसी पर आते हैं कि सर मेरा चैनल सस्पेंड हो गया है, मेरा चैनल बंद हो गया है, मेरे चैनल पर copyright strike आ गई है, मैं क्या करूं? तो मैंने सोचा एक सेपरेट वीडियोज आज मैं आपको एकदम फेस टू फेस बता दूं और आपको ऐसी जो बातें बता रहा हूं ये यूट्यूब पर आपको कहीं नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि ये यूनिक है और यूनिक बातें सिर्फ मेरे चैनल पर आपको देखने को मिलती हैं, क्योंकि मैं वही बातें बताता हूं जो आपके लिए ज़रूरी हो। मेरे को मैटर ये नहीं करता, मैं झूठ बोल के आपको कोई भी अंधेरे में नहीं रखना चाहता, भले ही मेरे पास सब्सक्राइबर कम हो, व्यूज कम आते हों, लेकिन जो बातें मैं आपको बताता हूं वो जेन्युइन होती है, हंड्रेड एक सौ एक परसेंट सही होती हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रभाकर है और स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। सबसे पहले आपको जानना बेहद जरूरी है कि copyright strike कैसे आता है। copyright strike दो से तीन तरीके से आ सकता है। सबसे पहला कि आपने किसी और की वीडियो अपलोड कर दिया हो, दूसरा कि आपको पता ना हो और आपने किसी दूसरे का छोटा सा क्लिप यूज करके अपने वीडियोज में डाल दिया हो और जिनका भी क्लिप यूज किया हो उनकी पॉलिसी ये रही हो कि अगर आप हमारा कोई भी क्लिप यूज करते हैं तो हम आपको copyright strike भेज देंगे। तीसरा, बहुत सी ऐसी कंपनियां हैं जैसे एयरप्लेक्स हो गई और कोई सॉफ्टवेयर की कंपनी है और बहुत सी ऐसी कंपनी हैं जो आपको copyright strike भेज देती हैं। ये copyright strike इसलिए भेजती है दोस्तों क्योंकि इनके पास, जैसे मान लो मैंने अल्ट बालाजी की कोई एक वेब सीरीज अपलोड कर दी, जब अल्ट बालाजी की एक वेब सीरीज अपलोड कर दी तो अल्ट बालाजी ने क्या कर रखा है, अपनी सभी पॉलिसीज को एयरप्लेक्स को दे रखा है। एयरप्लेक्स का सिर्फ यही काम है कि वो सर्च करती हैं कि अल्ट बालाजी की कोई वीडियो कोई यूट्यूब पर अपलोड ना कर पाए। जैसे ही अगर थोड़ा बहुत अपलोड कर देता है तो उन्हें वो एयरप्लेक्स वाला स्ट्राइक भेज देता है। एयरप्लेक्स का यही काम है कि वो मतलब उनके बहुत सारे क्लाइंट हैं, चाहे वो बीसीसीआई ले लो या फिर अल्ट बालाजी ले लो या स्टार इंडिया ले लो, स्टार प्लस ले लो या सोनी का ले लो, तो इन सभी वीडियोज को एयरप्लेक्स ने मतलब देखती रहती है। एयरप्लेक्स का यही काम है, उनके टीम है और वो सर्च करती रहती है कि कौन सी वीडियोज किसने अपलोड करी है और जिनकी वीडियो ज़्यादा पॉपुलर हो जाती है उनको वो स्ट्राइक दे देते हैं। इन तीन कारणों से आपके चैनल पर स्ट्राइक आती है। अब आपके चैनल पर एक स्ट्राइक आई है तो कोई दिक्कत नहीं है, दो आई है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब तीन आ जाती है तो किसी किसी के पास टाइम ही नहीं मिलता, यूट्यूब टाइम ही नहीं देता उनको कि आपका चैनल सात दिन का टाइम दे रहा हूं, आप संभाल लीजिए, और किसी किसी को सात दिन का टाइम देता है। तो किसी किसी को जिनको सात दिन का टाइम देता है मैं उनको बताना चाहता हूँ कि जब आपके चैनल पर ऐसा कुछ हो तो आप ये मान के चलिए कि आपका कुछ थोड़ा बहुत चांस ज़रूर है कि आपका चैनल वापस आ जाए। तो आपको करना ये होता है, अपील करना होता है यूट्यूब को। अपील करने के लिए copyright at the rate YouTube dot com पर आप यूट्यूब को अपील कर सकते हैं और जस जिस वीडियोज पर आपके कॉपीराइट आया हुआ है उस वीडियोज को आपको भूल कर भी डिलीट नहीं करना है। अगर आपने वीडियो डिलीट कर दिया है तो डरो मत, लेकिन कोशिश करो कि डिलीट नहीं करना है। डिलीट करने से आपके वीडियोज पर कॉपीराइट जो आता है वो स्ट्राइक हटती नहीं है। फिर कोई जब आपके पास कोई प्रूफ ही नहीं है कि किस पर कॉपीराइट आया है किस पर नहीं आया, तो आप किस पर क्लेम करोगे, किस पर दावा करोगे। तो इसलिए यूट्यूब कहता है आप वीडियोज को डिलीट ना करो। अगर यूट्यूब ने वीडियो आपकी डिलीट कर दी है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उस वीडियोज का टाइटल, यूआरएल और उस वीडियोज के डिस्क्रिप्शन को अच्छे से कॉपी कर लो और यूट्यूब को अपील करते टाइम उसमें लिखो कि सर मैंने गलती से अपलोड कर दिया है, आग-, आगे से ऐसा अपलोड नहीं करूंगा। अगर यूट्यूब मानता है आपकी बात को तो ठीक है। और जब आप यूट्यूब को अपील कर रहे हो तो ध्यान रखें यूट्यूब के इंस्टाग्राम हैंडल को, यूट्यूब के ट्विटर को और यूट्यूब को मेल करके तीनों जगह पर एक ही जैसा आपको मेल लिखना है, उन्हें बताना है, अपोलोजाइज करना है कि सर मेरे से गलती हो गई, आगे से ऐसी वीडियो नहीं अपलोड करूंगा, मैं बहुत मेहनत कर रहा था और ध्यान से मैं काम करूंगा जिससे कि आगे से कोई भी यूट्यूब की पॉलिसीज के वायलेट ना करूं मैं, और आगे से मैं अच्छे-अच्छे वीडियोज डालने की पूरी कोशिश करूंगा। ये काम आप करके यूट्यूब को मेल कर देते हैं तो एक हफ्ते से लेकर चार हफ्ते के अंदर अंदर आपके चैनल को वापस कर देगा यूट्यूब, अगर आपने ज़्यादा वायलेट नहीं किया है तो। यूट्यूब को एक आधी वीडियो होती है चल जाएगा, लेकिन अगर आपके चैनल पर सभी वीडियो ही ऐसी है तो दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए आपको ध्यान में रखना है। और अगर आपको जब समझ में ना आए कि अब क्या करना है, कोई भी डाउट आपको लगे तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी यहाँ पर है और इंस्टाग्राम पर मैसेज करते टाइम आप अपने क्वेश्चन को ज़रूर मेंशन करें। और आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए नीचे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।